आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में चीर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान के खिलाफ करारी हार के बाद भारतीय फैंस काफ़ी मायूस हैं। इस बीच टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली को लेकर सनसनीखेज खुलासा हुआ है। दरअसल इस मैच में पाकिस्तान के मुकाबले भारतीय टीम को जीत का दावेदार माना जा रहा था, लेकिन कप्तान विराट कोहली की गलतियों की वजह से टीम इंडिया को 10 विकेट से करारी हार का सामना करना पड़ा है। अब भारतीय फैंस की निगाहें टिकी हुई हैं इकतीस अक्टूबर को भारत और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले मैच पर। आपको बता दें कि पाकिस्तान के खिलाफ हार के बाद टीम इंडिया के लिए आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 में सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर होने का खतरा मंडरा रहा है। दरअसल आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इतिहास में अभी तक टीम इंडिया न्यूजीलैंड को हराने में असफल रही है। यही वजह है कि कुछ क्रिकेट विशेषज्ञ यह मान रहे हैं कि न्यूजीलैंड जैसी मजबूत टीम के खिलाफ जीत हासिल करना टीम इंडिया के लिए लगभग नामुमकिन है। लेकिन अब पाकिस्तान के खिलाफ हार के बाद भारतीय टीम को सेमीफाइनल की रेस में बने रहने के लिए हर हाल में न्यूजीलैंड को हराना होगा। इस बीच खबर आ रही है कि टीम इंडिया के मेंटोर महेंद्र सिंह धोनी और कप्तान विराट कोहली के बीच मनमुटाव हो गया है। क्रिकेट के जानकार मान रहे हैं कि विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी के बीच मनमुटाव ही पाकिस्तान के खिलाफ हार का कारण बनी। भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए मैच के दौरान कई ऐसे मौके आए जब महेंद्र सिंह धोनी ईशान किशन के माध्यम से विराट कोहली के लिए कुछ सीक्रेट संदेश दिए, लेकिन हर बार विराट कोहली महेंद्र सिंह धोनी की बातों को नजरअंदाज करते रहे। जब भारतीय गेंदबाज पाकिस्तान की बल्लेबाजी के दौरान विकेट के लिए संघर्ष कर रहे थे, तब धोनी काफी परेशान दिख रहे थे। धोनी द्वारा दिए गए सुझाव विराट कोहली मान लेते तो शायद बाजी पलट सकती थी। महेंद्र सिंह धोनी के अलावा रोहित शर्मा और विराट कोहली के बीच भी मनमुटाव की खूब चर्चा हो रही है। आईसीसी वर्ल्ड कप इतिहास में अब तक हर बार पाकिस्तानी टीम की धज्जियां उड़ाने वाली टीम इंडिया को विराट कोहली की मनमानी ले डूबी।